Class tenth chemistry carbon its compound very important सवाल, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल लेकर आए हैं। जो कार्बन और कंपाउंड से होते हैं, क्योंकि ये का चैप्टर जो है, काफ़ी हार्ड होता है और बच्चे के लिए काफ़ी कंफ्यूजन भरा होता है, इसलिए इस सवाल, इस चैप्टर से ज़्यादा से ज़्यादा मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जैसे मैंने आपको बताया था, मैं पूरे 200 सवाल करवाने वाला हूँ पूरे एक महीने के अंदर में। और इसलिए मैं जितने से जितने सवाल हो पा रहा है लेकर आ रहा हूँ। तो सबसे पहले पहले सवाल की तरफ़ बढ़ते हैं। Write the molecular formula of the second and third member of homologous series उस फ़र्स्ट मेंबर is methane. क्या कहा? कह रहा है क्या? आपको मॉलिकुलर फार्मूला लिखना है सेकेंड और थर्ड मेंबर का। एक होमोलोगस सीरीज़ है जिसका पहला मेंबर मीथेन है, ठीक? तो उसका जो सेकेंड मेंबर होगा, उसका जो थर्ड मेंबर होगा, उसका मॉलिकुलर फार्मूला क्या होगा, ठीक है? आपको मालूम होगा होमोलोगस सीरीज़ क्या होता है, एक सीरीज़ होता है जिसमें बहुत सारे हाइड्रोकार्बन होते हैं और सारे हाइड्रोकार्बन के बीच का डिस्टेंस क्या होता है, बीच का डिफरेंस सी एच टू ग्रुप होता है और मास यूनिट फोर्टीन होता है, केमिकल प्रॉपर्टी फिजिकल प्रॉपर्टी उनका सेम होता है। तो आइए देखते हैं, ये मीथेन है, इस मीथेन का जो होमोलोगस सीरीज है उसका पहला तो मीथेन हो गया पहला मेंबर, दूसरा और तीसरा जो मेंबर होगा वो होगा क्या और उसका मॉलिकुलर फार्मूला क्या होगा, चलिए आते हैं देखते हैं। देखिए थोड़ा मैं आपको बता दूं यहाँ पर, देखिए एल्केन, एल्केन का जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus two, ठीक है। यहाँ पर एन बताता है कितने नंबर ऑफ एटम है, यहाँ कार्बन के लिए और ये हो जाएगा हाइड्रोजन के लिए। तो देखिए यहाँ पर जो गिवन क्वेश्चन था उसमें होमोलोगस सीरीज का जो पहला मेंबर था वो मीथेन था। आप देख सकते हो, आपको थोड़ा मालूम होना चाहिए मेथ जो होता है ना, मेथ वह एक नंबर कार्बन के लिए आता है। एन बताता है इसमें सिंगल बॉन्ड है, यानी ये सैचुरेटेड कंपाउंड है। तो मीथेन है और ये मीथेन इसके लिए जो जनरल ग्रुप होगा वो एल्केन होगा और एल्केन के लिए general formula C N H two N plus two होता है। तो आते हैं इसका सेकेंड मेंबर पे, तो पहले कार्बन के हिसाब से पहले नंबर पे मीथेन मेथ आता है, दूसरे नंबर पे एथ आता है। तो इस एल्केन वाले फॉर्मूला में यहाँ हम दूसरा मेंबर तलाशेंगे तो कार्बन के बगल में जो एन है वहाँ दो रखेंगे, उसी तरह हाइड्रोजन में एन के जगह दो, तो सी टू, यहाँ दो दूना चार और दो छः, यानी सी टू एच सिक्स जो होगा वह इस मीथेन का सेकेंड मेंबर होगा और इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये होगा। सी टू एच सिक्स जो है इसे हम इथेन बोलते हैं, यानी होमोलोगस सीरीज जिसका पहला मेंबर मीथेन होगा उसका दूसरा मेंबर आपको इथेन होगा। अब आते हैं इसी तरह थर्ड मेंबर में। थर्ड मेंबर आप इसी फॉर्मूले से निकाल सकते हो, बशर्ते यहाँ कार्बन <clears throat> या एन के जगह आपको तीन रखना होगा। तो हाँ हमने क्या किया, एन के जगह तीन रखा तो सी थ्री, यहाँ दो और यहाँ भी तीन दूना छः, छः और दो मिलकर आठ, सी थ्री एच एट यानी प्रोपेन हो जाएगा। यानी इसका जो थर्ड मेंबर होगा उसका molecular formula C three H eight हो जाएगा। और सी थ्री कार्बन अगर तीन हो और सारे के सारे जो है उसमें एन हो तो उसे हम बोलते हैं प्रोपेन। तो इस हिसाब से हमारा जो सेकेंड मेंबर होगा वो हो जाएगा आपको इसका molecular formula C two H six और थर्ड मेंबर का molecular formula C three H eight हो जाएगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे सवाल की तरफ, क्या कहता है। चलिए अब देखिए नेक्स्ट सवाल क्या कहता है। Write the molecular formula of the second and third member of homologous series उस फर्स्ट मेंबर is ethene. अब देखिए पहले आपको पहचानना आना चाहिए ये जो हमारा कंपाउंड है वो अल्केन ग्रुप का है कि अल्काइन ग्रुप का है कि अल्कीन ग्रुप का है। तो आप देख सकते हो इसमें इथीन लगा, इन लगा हुआ है। इन से मालूम होना चाहिए ये जो है हमारा अल्कीन ग्रुप का है और उसके जैसे ही अल्कीन आएगा तो आपको जनरल फार्मूला याद होना चाहिए। तो इसके लिए होता है C N H two N, alkane, alkene और एक होता है अल्काइन। तो अल्केन में क्या होता है, डबल करके दो जोड़ दिया जाता है। अल्कीन में सिंपल सा छोड़ देते हैं डबल करके, और अल्काइन में डबल करके घटा दिया जाता है। तो जो पहला हमारा जो मेंबर था वो आपको था इथीन। इथीन। अब एक चीज थोड़ा ध्यान देने वाला बात है, सवाल ये है जो अल्कीन होता है उसका पहला मेंबर अल्कीन, अल्कीन का जो फर्स्ट मेंबर होता है, अल्कीन में चूंकि डबल बॉन्ड होते हैं और डबल बॉन्ड एक कार्बन एटम्स के बीच में, सिंगल कार्बन एटम्स के बीच में डबल बॉन्ड नहीं हो सकता, इसीलिए इसका शुरुआत जो है दो नंबर कार्बन से होता है और दो नंबर कार्बन के लिए ईथ शब्द का इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो इसीलिए इसका पहला मेंबर लिखा गया था आपको इथीन, इथीन लिखा गया था। अब आते हैं हम इसी के सेकेंड मेंबर के लिए, तो उसी तरीके से हमको इस फॉर्मूला पे जाना होगा। तो हम जानते हैं पहले कार्बन के लिए मेथ आता है, दूसरे कार्बन के लिए था और तीसरे कार्बन के लिए क्या आएगा, प्रॉप।
और चूंकि इसमें डबल बॉन्ड होगा इसलिए क्या हो जाएगा, इन लगेगा प्रोपीन। लेकिन हमको तो मॉलिक्यूलर फार्मूला पूछा है, तो मॉलिक्यूलर फार्मूला के लिए कार्बन की संख्या तीन डालेंगे तो सी थ्री, और यहाँ भी थ्री डालेंगे तो दो तिहाई छः, यानी सी थ्री एच सिक्स इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला हो जाएगा, जो कि सेकेंड मेंबर है इसका, इथीन का। उसी तरह थर्ड मेंबर के लिए क्या हो जाएगा, थर्ड मेंबर जो होगा इसका वह ब्यूटीन होगा, इसका formula C four H eight होगा। तो आप बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। अब देखिए अब क्या कह रहा है अगला, कह रहा है write the molecular formula first two member of homologous series having same functional group chlorine. आपने पढ़ा होगा फंक्शनल ग्रुप, जैसे फंक्शनल ग्रुप क्लोरीन होता है, ब्रोमीन होता है, अल्कोहल होता है, बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप होते हैं। तो उसमें क्लोरीन जो फंक्शनल ग्रुप है उसके होमोलोगस सीरीज का पहला जो दो मेंबर होगा वो क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले आपने पढ़ा होगा जो नोमेनक्लेचर में क्लोरीन जो होता है वह हेलो एल्केन फैमिली से बिलोंग करता है, हेलो एल्केन। इसके लिए जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus one C L, जहां एन बताता है कितने नंबर है। तो हमसे पूछा गया था पहले मेंबर का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा, दूसरे मेंबर का। तो हम पहले मेंबर के लिए पहला पोजीशन डालेंगे एन के जगह, तो C one H two N, यहाँ भी एन के जगह वन और प्लस वन सी एल, तो दो कार्बन यहाँ एक, हाइड्रोजन दो एकम दो और एक जोड़ जाएगा तो तीन, यानी सी एस थ्री और लास्ट में सी एल जुड़ेगा। ये सी एल क्या है, क्लोरो, ये क्लोरीन फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो इसका नाम क्या होता है, आपने पढ़ा होगा I U P A C name जो होता है वो हैलो एल्केन पे चलता है, यानी पहले हैलोजन लिखा था। तो क्लोरीन के लिए क्या लिखा था, पहले क्लोरो, और सी एस थ्री किसको बताता है, एक कार्बन है इसलिए क्या होगा, सारे में सिंगल बॉन्ड है, एक कार्बन के लिए मेथ और सारे में सिंगल बॉन्ड है इसलिए एन, यानी क्लोरोमीथेन इसका नाम हो जाएगा। इसका molecular formula C S three C L. उसी तरह सेकेंड मेंबर के लिए निकालना हो तो यहाँ कार्बन के बगल में जो एन है, यहाँ जहाँ जहाँ एन है वहाँ दो डाल दीजिए, तो सी टू एच दो दूना चार एक पाँच, यानी C two H five C L. अब दो कार्बन के लिए आता है एथ, सिंगल बॉन्ड के लिए एन, और क्लोरो सबसे पहले लगेगा तो क्लोरो इथेन। तो इस तरीके से ये दो सवाल क्लियर होते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट सवाल की तरफ।
ये जो नेक्स्ट सवाल है ये है आपको सीबीएसई सैंपल पेपर 2016 में पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट सवाल है और ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आपने पढ़ा भी होगा। Under what condition the burning of LPG in a Bunsen burner produces a blue non-luminous flame and under what condition it produces a luminous yellow flame? दो चीजें कहता है क्या एलपीजी गैस उसके जलाते तो किस स्थिति में उसमें से ब्लू फ्लेम निकलेगा। एक बात याद जान लीजिएगा आप, आपने पढ़ा होगा ब्लू फ्लेम को नॉन ल्यूमिनस फ्लेम कहा जाता है, नॉन लाइट गिविंग फ्लेम कहा जाता है। ब्लू फ्लेम से ज़्यादा लाइट नहीं निकलता। तो कह रहा किस स्थिति में ब्लू फ्लेम, जब एलपीजी गैस को जलाएँगे तब ब्लू फ्लेम निकलेगा, और किस स्थिति में उससे जो है येलो फ्लेम निकलेगा। तो आपने पढ़ा होगा कंबशन। कंबशन जो होता है ना दो तरह के होते हैं, एक होता है कंप्लीट और इनकम्प्लीट होता है, और वो कंप्लीट और इनकम्प्लीट डिपेंड करता है एयर के सप्लाई पर। तो देखिए जब जो है एयर का सप्लाई अगर पर्याप्त मात्रा में होगा तो वहाँ कंप्लीट कंबशन होगा, और कंप्लीट कंबशन की वजह से जो होता है वहाँ पर ब्लू फ्लेम प्रोड्यूस होता है। उसी तरीके से जब एयर का सप्लाई इनसफिशिएंट होगा, सफिशिएंट नहीं होगा, तब एलपीजी जो है वो आपको येलो फ्लेम के साथ जलेगा और वो थोड़ा सा सियाही के रूप में निकलता है। तो ये दोनों सवाल है। अगर कंप्लीट कंबशन होता है तो ब्लू फ्लेम, इनकम्प्लीट कंबशन होता है तो येलो फ्लेम। कंप्लीट कंबशन कब होगा? जब एयर का सफिशिएंट सप्लाई होगा। इनकम्प्लीट कब होगा? जब एयर का सफिशिएंट सप्लाई नहीं होगा। बढ़ते हम अपने नेक्स्ट सवाल की। नेक्स्ट सवाल बढ़ते हैं। ये सवाल सीबीएसई 2019 में पूछा गया है। आयोनिक कंपाउंड्स क्या होता है, और आयोनिक कंपाउंड जो है हम जानते हैं आयोनिक कंपाउंड जो है आयंस होता है, उसकी वजह से तो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर पाता है, लेकिन सॉलिड स्टेट में नहीं करता, बल्कि वो मोल्टेन स्टेट में करता है, पिघला स्टेट में या लिक्विड स्टेट में करता है। तो सवाल है सॉलिड स्टेट में ये क्यों नहीं करता, आयोनिक कंपाउंड होता क्या है? तो देखिए आपने थोड़ा सा पढ़ा होगा, आयोनिक कंपाउंड वैसे कंपाउंड होते हैं जो एक मेटल और दूसरे नॉन मेटल के बीच में बनते हैं, लेकिन कब? जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, यानी जब इलेक्ट्रॉन का एक एटम से दूसरे एटम में ट्रांसफर होता है तो आयोनिक कंपाउंड बनता है। और ये कब होता है? जब एक मेटल और दूसरा नॉन मेटल है। यहाँ देख सकते हैं आप, एक सोडियम मेटल है, क्लोरीन नॉन मेटल है। हम जानते हैं सोडियम का जो एटॉमिक नंबर होता है वह ग्यारह होता है। इधर आइए मैं बताता हूँ आपको थोड़ा सा।
देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे सोडियम, सोडियम का एटॉमिक नंबर जो होता है, एटॉमिक नंबर आपको मालूम होगा जेड से रिप्रेजेंट किया जाता है, ग्यारह होता है। तो ग्यारह है तो इसमें वैलेंस सेल जो होता है K shell, L shell, M shell में हम जानते हैं इलेक्ट्रॉन को डालते हैं दो आठ वन, यानी एम जो सेल है इसका वैलेंस सेल होगा और इसमें एक इलेक्ट्रॉन है इसलिए इसका वैलेंसी वन होता है। तो देखिए ये इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है जिसमें सोडियम के एक वैलेंस सेल को रिप्रेजेंट किया गया है, या तो क्रॉस से या से डॉट से। या क्लोरीन है, क्लोरीन सत्रह नंबर पे आता है, इसमें सात गो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन बाहरी सेल में होता है, तो दो दो चार दो छः एक सात, ठीक है। तो यहाँ से सोडियम मेटल है और ये नॉन मेटल है। यहाँ सोडियम क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर करेगा क्लोरीन एटम में। तो देखिए जो इलेक्ट्रॉन लूज करता है, जो इलेक्ट्रॉन लूज करता है यानी धनिक होता है, इसलिए उस पर प्लस चार्ज आ जाता है, और जो इलेक्ट्रॉन गेन करता है उस पर माइनस। ये सोडियम का एक भारी इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को मिल जाएगा, तो क्लोरीन के पास आप देख सकते हो यहाँ ये एक इलेक्ट्रॉन सोडियम के द्वारा जो डोनेट किया गया आ गया, चूंकि क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है यानी कर्जा ले रहा है, इसलिए इस पर माइनस चार्ज चढ़ जाएगा, ये नेगेटिव आयन बनाएगा। यानी ये समझ में आया। चलिए देखते हैं क्या होता है ionic compound. The compound form between metals and non metal, जो कंपाउंड मेटल और नॉन मेटल्स के बीच में बनता है, लेकिन कैसे, कंप्लीट ट्रांसफर होता है इलेक्ट्रॉन का एक एटम से दूसरे एटम तक, तो उसे आयोनिक कंपाउंड बोलते हैं। यानी वैसे कंपाउंड जो मेटल और नॉन मेटल्स के बीच में बनते हैं, कंप्लीट ट्रांसफर होने की वजह से इलेक्ट्रॉन का, आप देख सकते हो यहाँ इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है, उसे आयोनिक कंपाउंड बोलते हैं। यानी जब भी NaCl अगर बोला जाएगा तो ये मॉलिकुलर कंपाउंड नहीं होगा, क्योंकि ये आयन से बना हुआ है, इसलिए आयोनिक कंपाउंड होगा। या सोडियम कटायन है और ये क्लोरीन क्या है, अनायन है, ये आयोनिक कंपाउंड है, ठीक है। अब देखते हैं ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट क्यों नहीं कर पाता, तो देखिए इसके लिए क्या रीजन है। Ionic compound do not conduct electricity in the solid state since the constituent ions are strongly attracted by each other. देखिए जो आयोनिक कंपाउंड होते हैं उसमें आयंस चूंकि अलग-अलग नेचर की होती है, ये प्लस नेचर का है, ये माइनस नेचर का, ठीक है, और प्लस और माइनस में अट्रैक्शन काफ़ी ज़्यादा होता है, इसी की वजह से जो है ये अट्रैक्शन जो है सॉलिड में तो टूट नहीं पाता है, जिसकी वजह से जो है ये फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ मौजूद नहीं हो पाता है और ये कंडक्ट सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं कर पाता है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं कर पाता है, ठीक है, क्योंकि इसमें के जो आयंस होते हैं वह स्ट्रांगली अट्रैक्टेड होते हैं, फ्री नहीं हो पाता, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं हो पाता है। बढ़ते हैं।